तो गाइस आज के इस वीडियो में सीखेंगे कि अगर आपके पास भी एसबीआई बैंक का क्रेडिट कार्ड है एंड आप लोग उसे यूज़ करते हैं तो आपको ज़रूर से रिवार्ड पॉइंट मिला होगा। तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में जानेंगे कि आपको जो भी sbi credit card में रिवार्ड पॉइंट मिला है तो उसे किस तरीके से redeem कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको A to Z complete process दिखाने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देख लेना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले अपने sbi credit card के रिवार्ड पॉइंट को redeem करने के लिए आपको sbi card application को ओपन करना है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, इसको मैंने ओपन कर लिया है। तो यहाँ पर एम पिन डालने के लिए आ जाएगा, तो आप जो भी एम पिन बना के रखे हैं sbi card application का तो यहाँ पर डालेंगे। तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेरा जो sbi card application है यहाँ पर ओपन हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे आपका जो भी क्रेडिट कार्ड का लिमिट वगैरह होगा, आप जितना भी यूज़ किए होंगे सारा डिटेल्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों अपना sbi credit card का रिवार्ड पॉइंट को redeem करने के लिए सिंपल सा आपको स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना है। तो यहाँ पर देखेंगे आपका जो भी रिवार्ड पॉइंट होगा, टोटल रिवार्ड पॉइंट यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मेरा जो टोटल रिवार्ड पॉइंट है सात हज़ार नौ सौ तिहत्तर पॉइंट है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा आपका जो भी रिवार्ड पॉइंट होगा। दोस्तों यहाँ पे आपका जो रिवार्ड पॉइंट रहता है एक्सपायर भी हो जाता है, तो आपको redeem कर लेना चाहिए। तो यहाँ पर redeem करने के लिए देख सकते हैं यहीं पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है व्यू reward points का। तो सिंपल सा यहाँ पे आपको एक बार क्लिक करना है। अब दोस्तों जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका जो भी यहाँ पर टोटल रिवार्ड पॉइंट होगा देखने को मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी रिवार्ड पॉइंट है उससे आप लोग गिफ्ट वाउचर ले सकते हैं। अभी जो है तो कैश में आप लोग कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। तो गाइस यहाँ पे आपके सामने कई सारे गिफ्ट कार्ड लेने के लिए ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि रिलायंस स्मार्ट का आप लोग गिफ्ट वाउचर ले सकते हैं या फिर अमेज़न का लेना चाहते हैं तो उसको भी ले सकते हैं। एक और अब मिल जाता है, देख सकते हैं स्मार्ट का। तो यहाँ पे गाइज आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जिससे आप लोग अपने रिवार्ड पॉइंट से गिफ्ट वाउचर ले सकते हैं। तो गाइज आज के इस वीडियो में अमेज़न का मैं गिफ्ट कार्ड लेके आपको दिखाने वाला हूं, तो वीडियो को देख लेना। देख सकते हैं यहाँ पे अमेज़न पे का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सिंपल सा यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों जैसे ही आप लोग अमेज़न वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। देख सकते हैं अमेज़न पे गिफ्ट कार्ड ई वाउचर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं नीचे आपको डिटेल्स देखने को मिल जाएगी, जैसे कि अगर आपका सात हज़ार छः सौ रिवार्ड पॉइंट है तो यहाँ पे आपको एक हज़ार रुपये का अमेज़न का गिफ्ट वाउचर मिल जाएगा। तो गाइस अगर आपका सात हज़ार छः सौ रिवार्ड पॉइंट नहीं है तो यहाँ पे एक और ऑप्शन मिल जाता है देख सकते हैं अड़तीस सौ अगर आपके पास रिवार्ड पॉइंट है तो उसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे पाँच सौ रुपये आप अपने क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करेंगे तो भी यहाँ पे आपको एक हज़ार रुपये का गिफ्ट वाउचर मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पे मेरे केस में मेरा जो सात हज़ार छः सौ रिवार्ड पॉइंट कंप्लीट है तो इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। तो गाइज़ यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे सात हज़ार छः सौ रिवार्ड पॉइंट अगर हम सेलेक्ट करते हैं तो मुझे एक हज़ार रुपये का अमेज़ोन का गिफ्ट वाउचर मिल जाएगा। तो गाइज़ यहाँ पे आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना है, आपका जो भी रिवार्ड पॉइंट होगा तो यहाँ पे आपको देख लेना है। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा एड टू कार्ड का, देख सकते हैं इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके कार्ड में ऐड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा redeem कार्ड का, देख सकते हैं। सिंपल सा आपको redeem कार्ड वाले ऑप्शन के ऊपर यहाँ पर क्लिक करना है। देख सकते हैं सात हजार छह सौ पॉइंट मैंने दिया है तो मुझे एक हजार का गिफ्ट वाउचर मिल जाएगा अमेज़न का। उसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर देखेंगे आपको चेकआउट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे।
तो
यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि आपका जो जी मेल I D और मोबाइल नंबर है इसी में आपका जो गिफ्ट वाउचर है भेजा जाएगा। तो यहाँ पे आपको कंफर्म करना है तो नीचे दो बॉक्स मिल जाएंगे, दोनों में टिक मार्क लगाएंगे। सिंपल सा यहाँ पर प्लेस ऑर्डर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे।
तो
यहाँ पे आपसे कंफर्मेशन किया जाएगा तो सिंपल सा ओके वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। तो गाइस अब जो मेरा रिवार्ड पॉइंट है सक्सेसफुली यहाँ पर redeem हो चुका है, यानी कि मैंने जो अमेज़न का गिफ्ट वाउचर परचेज किया है एक हज़ार रुपये का, सक्सेसफुली यहाँ पे आपके रिवार्ड पॉइंट से redeem हो चुका है। एक हज़ार रुपए का मेरा जो गिफ्ट वाउचर है अमेज़न का सक्सेसफुली यहाँ पे redeem हो चुका है।
उस
इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक से दो दिन का टाइम लगता है। एक से दो दिन के अंदर ही आपके मैसेज या फिर मेल में आपको गिफ्ट वाउचर मिल जाएगा। उसके बाद आपको जो भी गिफ्ट वाउचर मिलेगा तो आप लोग अमेज़न एप्लीकेशन में जाके वहां से यूज कर सकते हैं। चाहे तो आप लोग कोई सामान परचेज कर सकते हैं या फिर आप लोग रिचार्ज वगैरह करना चाहते हैं तो आसानी से कर सकते हैं। तो गाइस आप लोग भी इसी तरीके से अपने sbi credit card के रिवार्ड पॉइंट को आसानी से redeem कर सकते हैं। आशा है कि यह वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक जरूर से करिएगा, चैनल पर नए हैं तो subscribe कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।